स्वागत है आज बारहवें दिन में। हम सभी को अपने जीवन में अचानक ही कभी-कभी कुछ अच्छे अनुभव हो जाते हैं, कभी-कभी अनजाने में ही कहीं से मदद, हेल्प मिल जाती है। बिल्कुल समय पे परफेक्ट एडवाइस, योग्य सलाह मिल जाने के कारण हमारे जीवन की संपूर्ण दिशा ही बदल जाती है। परंतु सफलता के मार्ग पर जब हमारी गाड़ी आगे बढ़ती रहती है तब हम उन इंसानों को भूल जाते हैं जिन्होंने हमें उस रास्ते तक ले जाने में मदद की है। तेज रफ्तार में भागते हुए हमें कभी पीछे मुड़ के देखना चाहिए। जिन्होंने हमें मदद की थी उन्हें भी कभी याद करना चाहिए। वो इंसान आपके टीचर हो सकते हैं, वे आपके अंकल या आंटी हो सकते हैं, वे आपके मामा मौसी नाना नानी दादा दादी कोई भी हो सकते हैं, वे कोई डॉक्टर हो सकते हैं, नर्स हो सकते हैं, वे कोई अनजान इंसान हो सकते हैं, वे कोई खास दोस्त भी हो सकते हैं। वो आपका बिजनेस पार्टनर या फिर लाइफ पार्टनर हो सकता है, या फिर लाइफ पार्टनर के साथ प्रथम मुलाकात कराने वाला इंसान हो सकता है। rhonda byrne कहती है कि मेरी दादी माँ ने मुझे बुक्स, कुकिंग और मूल वतन को प्रेम करने की कला सिखाई थी। उनको पढ़ना और रसोई करना बहुत अच्छा लगता था। उनके जीवन का मेरे ऊपर बहुत ज़्यादा प्रभाव होने के कारण मुझे भी बुक्स रीडिंग और कुकिंग की हॉबी हुई। मेरे पुस्तक प्रेम ने मुझे सफल इंसान बनाया और मैं अभी जहां रहती हूँ वो भी मेरे मूल वतन के घर से बहुत मिलता जुलता है। rhonda byrne कहती है कि मैं जब छोटी थी तब मेरी दादी माँ मुझे बार बार सब लोगों का आभार मानने को बोला करती थी, रोज सिखाती थी। तब मुझे लगता था कि मुझे वो नम्रता का गुण सिखा रहे हैं, इसलिए thank you कहना सिखा रहे हैं। पर जब मैं बहुत बड़ी हो गई तब मुझे समझ में आया कि thank you जैसे शब्दों से कृतज्ञता व्यक्त करनी बहुत जरूरी है। मेरी दादी माँ ने मुझे दी हुई ये सबसे बड़ी गिफ्ट है। मैं हमेशा उनकी ऋणी हूँ। Thank you दादी माँ फॉर your gift. आज का आपका लेसन यही है कि जिन लोगों ने आपके जीवन में सकारात्मक असर करी हो उन सबको आज याद करिए। आज के दिन थोड़ा सा समय निकाल के शांति से बैठ के आपके जीवन में पॉजिटिव असर की हो ऐसे तीन व्यक्ति, थ्री पर्सन्स को, तीन लोगों को याद करिए और उन तीन के नाम डायरी में लिख लीजिए। अब तीनों को चेहरों को याद कीजिए। ये प्रक्रिया कीजिए। देखिए, तीनों के चेहरों को याद कीजिए। ध्यान से याद करके एक एक करके बारी बारी तीनों के साथ बात कीजिए। आप दोनों आप आमने सामने बैठे हो ऐसी कल्पना कीजिए और रियल में मुंह से बातें कीजिए। आप बोलकर उन्हें बताइए कि आप क्यों उनके लिए कृतज्ञ हो। यह बोलकर बताए आपके जीवन में उन्होंने ऐसा क्या किया कि वो आप उन्हें बताए और फिर thank you बोलिए। तीनों लोगों के साथ एक ही सेशन में बारी बारी वार्तालाप पूर्ण कर दीजिए। आपको शायद कठिन लगे पर प्रैक्टिस करनी ही पड़ेगी। एक एग्जाम्पल बताता हूँ।
ऐसा बोलना है, मोहन, मैं तुम्हारा सच्चे दिल से ऋणी हूँ क्योंकि तुमने मुझे अपने हृदय की आवाज़ को सुनने और फॉलो करने की हिम्मत दी। उस दिन तो मैं सही में बहुत ही कंफ्यूज था, कोई निर्णय ही नहीं कर पा रहा था। तुम्हारे शब्दों ने मेरे घाव पर मरहम सा लगाया, मुझे निराशा से बाहर निकालकर मेरे स्वप्नों को साकार करने की हिम्मत दी। उसी दिन मैंने फ्रांस जाने की वो ऑफर एक्सेप्ट कर ली थी और आज मैं अपने सपनों का जीवन जी रहा हूँ। I could not have been happier उस दिन अगर तुम और तुम्हारे वर्ड मुझे न मिले होते तो। Thank you Mohan, thank you, thank you, thank you. आपको मैंने पहले भी बताया है कि कृतज्ञता व्यक्त करने का कारण आपको जरूर बताना है। शॉर्ट में नहीं, लंबे से विस्तार से आप समझाएंगे तो ज़्यादा लाभ मिलेगा। जितनी फीलिंग ज़्यादा स्ट्रांग उतने ही परिणाम आश्चर्यजनक। शायद आपको चमत्कार के विस्फोट का भी अनुभव हो। यह एक शक्तिशाली क्रिया है, आज यह जरूर करें। आप अच्छे से बोल नहीं पाते हो तो पत्र लिख के भी बयां कर सकते हो। इस क्रिया के अंत में आपको एक अद्भुत फीलिंग होगी। कृतज्ञता की शक्ति काम कर रही है, ऐसा आपको अनुभव कब होगा? जब आपकी अंतरात्मा खुशी से भर जाएगी तब। वही सबसे पहला और इम्पोर्टेंट सर्टिफिकेट है। दूसरी साबिती यह होगी कि अद्भुत चीज वस्तुएं और लोग आपके प्रति आकर्षित होंगे। इतना जैसे कम हो, जैसे जैसे कृतज्ञता की अभिव्यक्ति बढ़ती जाएगी वैसे वैसे और भी सारी चीज़ें और बहुत सारे लोग आपके प्रति खींचे चले आएंगे और आपके जीवन में खुशियां ही खुशियां और बढ़ेगी। जीवन में एक अद्भुत चमत्कार होगा जो केवल कृतज्ञता के कारण ही होगा। ईश्वर आपका भला करे। आज्ञा दे, कल फिर मिलेंगे लेसन नंबर थर्टीन के साथ। Thank you, thank you, thank you.